Hello friends, today we'll discuss qualitative test for amide and ester. ठीक है, ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का टॉपिक है जो सेकंड सेमेस्टर में आता है। तो फर्स्ट हम देखते हैं कि क्वालिटेटिव टेस्ट फॉर amide. ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे हम फर्स्ट टेस्ट जिसका नाम है अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस। यहाँ पे हम लेंगे 0.1 gram compound plus 10 drops of N S solution and उसके बाद उसको हम बॉईल करेंगे तो यहाँ पे अमोनिया का इवोल्यूशन हो जाएगा और जो टर्मेरिक पेपर होगा वो रेड हो जाएगा। It means के amide is a present. ठीक है, सेकंड टेस्ट जिसका नाम है हाइड्रोक्सामिक एसिड टेस्ट। यहाँ पे हम 0.2 ग्राम सैंपल लेंगे, उसमें ऐड करेंगे 2 एम एल हाइड्रोक्सिलेमाइन हाइड्रोक्लोराइड। उसके बाद हम सैंपल को बॉईल करेंगे 5 मिनट के लिए, उसके बाद कूल करना है और ऐड करना है few drops of, uh, aqueous of F E C L three. तो यहाँ पे हमें ब्लूइश रेड कलर मिलेगा, तो it means के, uh, aliphatic amide is a present. ठीक है, थर्ड टेस्ट, थर्ड टेस्ट में हमें क्या करना है कि नाइट्रस एसिड टेस्ट। यहाँ पे हम 0.2 ग्राम कंपाउंड लेंगे, उसमें 2 M L dilute H C L add करेंगे और 2 M L N O N O two solution add करेंगे। तो यहाँ पे हमें ब्रिस्क एफरवेसेंस मिलेंगे। तो यहाँ पे जब ये ब्रिस्क एफरवेसेंस मिलते हैं तो it means के amide is a present. Last and fourth test जिसका नाम है hydrogen peroxide test, H two O two test. तो यहाँ पे 0.2 gram compound plus 1 M L water plus 7 to 8 drops H two O two. उसके बाद हम उसको बॉईल करेंगे, कूल करेंगे एंड then last में ऐड करेंगे few drops of F E C L three. तो यहाँ पे हमें ब्लू कलर मिलेगा, सॉल्यूशन हमारा ब्लू हो जाएगा। It means के aromatic amide is a present. ठीक है, तो ये हो गए क्वालिटेटिव टेस्ट फॉर amide. अब देखते हैं क्वालिटेटिव टेस्ट फॉर ester. ठीक है, तो यहाँ पे क्वालिटेटिव टेस्ट फॉर ester में क्या आएगा कि यहाँ पे ये जो amide एंड ester है दोनों है कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव है। ठीक है, तो अब, अ, फर्स्ट टेस्ट की बात करते हैं जो है फिनोप्थेलिन टेस्ट। यहाँ पे हम लेंगे 0.1 gram compound plus water plus 2 drop phenolphthalein solution plus three, uh, three M L dilute N O H. तो यहाँ पे जो पिंक कलर होगा वो डिसअपेरेंस हो जाएगा, मीन्स कि पिंक कलर चला जाएगा। It means कि ester is a present. Second test hydroxamic acid test. यहाँ पे हम मिक्स करेंगे 0.4 gram compound with hydroxyl amine in ethanol and ethanolic N A H. उसके बाद हम उसको सोल्यूशन को हीट करेंगे, कूल करेंगे एंड then last में ऐड करेंगे H C L and F E C L three. तो यहाँ पे हमें डीप रेड कलर मिलेगा। It means के ester is a present. ठीक है, तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव है ester एंड amide. ठीक है, उसके हमने क्वालिटेटिव टेस्ट देख लिए। ठीक है, thank you.